लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें सहाब को पंडित जिबुला रहे तुम वहां पर जाओ भावी भाईया कहां पर है हाँ बताए ना राघाव राव कहां है अगर वो नहीं है तो उनके भाई को बुला दीजिए कन्यातान उनके हाथों से ही होना चाहिए शादी रुख जै तब भी कोई परवानी अब तक आपने सुना होगा कि दुलहन मौजूद नहीं थी इसलिए शादी रुख गई ये भी देखा होगा कि दुलहन मौजूद नहीं थी इसलिए शादी रुख गई पर दुलहन के पिता मौजूद नहों होने के कारण शादी रुख गई ऐसा सिर्फ मेरी बेटी के साथ हुआ वहाँ शादी हो रही है और मैं यहाँ इसलिए नहीं आया हूँ कि मैं अपनी बेटी से नाराज हूँ बलकि बेटी के प्रती जो प्यार है उसकी वज़़ा से आया हूँ रागोर आओ जी रागोर आओ जी वहाँ आपकी बेटी की शादी हो रही और आप यहाँ पे हैं अभी कुछ लोग और आने वाले हैं जो आने वाले हैं वो आजाएंगे उनके लेट होने से शादी नहीं रुखेगी लेकिन आप नहीं गया तो शादी रुख जाएगी मैं नहीं रहूँगा तो शादी नहीं रुखेगी वो नहीं आएंगे तो शादी रुख जाएगी इतने खास लोग है क्या? East Coast कितने बज़े आएगी हा? वो तीन बज़े तक आएगी करें अब ही बारा बज़रे तीन घंटे और हैं एक हार अभी बारा बज़रे तीन घंटे में डिलेवरी को जाएजी न्क ही पच्छी साल पहले जब मेरी बेटी होने वाली थी तो उस वक्त भी इसी तरह डर से तीन गंटे तक इंतजार करता रहा तब इस बात का डर था कि मैं बाप बनूंगा या नहीं अब ये डर है कि बाप के रुप में जीतूंगा या नहीं अब बिल्कुर चिंता मत कीजिए अभी बारा बज रहा है तीम घंटे में डिलेवरी हो जाएगी बाइया आपकी बेटी हुई है वो भी ची तीन बजे तेखिए ना आस तारीक भी तीन है महीना भी तीसरा है तुम्हारी बेटी सच में खुश नसीब है इस बार आपको जरूर एंपी की सीट मिलेगी चाहिए ना बाइया देखिए गुरुजी से इसकी कुंडली बनवानी होगी गुरुजी बच्चे की कुंडली यह हासी तुम्हारे चहरे पर ऐसे ही रहेगे ऐसा कहोगे तो मैं तुम्हें कुछ बताऊंगा रहागा तुम्हें बेटी नहीं हुई है तुम्हें शत्रू हुआ है दोनों कभी भी किसी बात के लिए राजी नहीं हुई प्रहलाद और हिरन्यकश्यप की कहानी पता है ना तुम दोनों की भी वही कुंडली है तुम परवरिश एक तरीके से करोगे लेकिन वो बड़ी होगी ज्यादा साल साथ नहीं रह पाओगे राघव अपनी बीटी को मैं बदल दूंगा गुरू जी इरन्यकश्यप प्रलाद को बदल पाया था क्या तो फिर मैं बदल जाओंगा गुरू जी शादी के पांच साल बाद ये पैदा हुई है हम दुनों के बीच में वैसे जगड़ा होगा भी तो क्यों गुरू जी अगर मैं उसके विरुद जाओंगा तो ही जगड़ा होगा पर मैं उसके विरुद जाओंगा ही नहीं वो जै पाइदा होने तक कोख में रखने वाली को मा कहते हैं पर आखिर तक साथ देने वाले को बिदा कहते हैं साथ दूंगा गुरुजी यह हसी में अपने चेहरे पे जिन्दगी भर ऐसा ही रखूंगा गुरुजी देखो कैसे देख रही है मुझे अरे भाया आपको MP की सीट मिल देखा रहा आपकी बेटी आपके लिए कितनी शुब है इस बार बेरे बजाए तुम खड़े हो जाओ मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा मैं हां मैं अगर MP बनकर व्यस्तर होंगा और इससे बात नहीं कर पाऊंगा तो समय नहीं दे पाऊंगा तो यह हम दोनों के बीच मेरी बेटी के पैदा होने के समय और तारीक से लेकर हर गुषय में तीन अंख जिंदगी में हमेशा उसके साथ चलता रहा उस दिन उसने आश्चर जनक रूप से तीन चीज़े पकड़ने अगर रूम नमबर तीन नहीं होता तो मैं उसे स्कूल नहीं ब्येजता रांक नमबर तीन नहीं होता तो क्लास नहीं जाती रैंक नमबर तीन लाने वालों से फ्रेंड्शिप करती सब फर्स्ट प्राइज लाकर खुश होते थे पर मेरी बेटी मैं दूसरी बार एंपी बन रहा हूं वह भी आपके करण आज मैं मेरा बेटा मेरा पूरा परिवार जो कुछ भी है आपकी वजह से तुमको ज्यादा ही तारीफ कर रहो ऐसा नहीं लगता तुम्हें क्यों बेटी चुट्टी हो गई? भाईया लगता है आपकी बेटी को चोट लग गई है जानता हूँ तो आप उससे पूछते क्यों नहीं है वो कुद नहीं बूलना चाहती है अरे वो नहीं बता रही तो आप तो पुछिए उससे चोट लगी है ये बात वो मुझे बताना नहीं चाहती तो मैं भी दिखाऊंगा कि मुझे पता नहीं है बेटी और पिता दोनों महान है पापा आपको कुछ बताना है क्या है बेटा मुझे चोटी सी चोट लग गई थी चोटी नहीं है बड़ी है मरहम लगा दिया है मैंने ठीक हुजाएगा मैंने बताया नहीं था ना आपको केसे बता चला पापा हुँ ना पता चल जाता है मैं अपनी बेटी की किसी भी च्छा के बीच में नहीं आता हूं वो दीवार पे चल रही है ऐसे चलना नहीं चाहिए पता है पर मैंने रोकूंगा क्योंकि उसे चलना है वैसे भी मैं अपने दूनों हाथों से उसे बचाऊंगा उसे गिरने से बचाना मेरी जिम्मेदारी है बेटी समझर अरे जाहब आपके बेटी पानी में गिर गई है अरे शंकर बच्ची को उपर लेकर आओ पदमा बेटी पदमा बेटी पदमा पदमा बेटी पदमा बेटी पदमा अरे अब तुम्हें एक पलकली भी ने चुड़ूँगा मुझे अपसे संभल के रहना होगा बेटी दर्वाजा खोलो बेटी खोलो बेटी खोलो बेटी खोलो बेटी बेटी के लिए अगर मुझे जूट बोलना पड़े तो इसमें कोई गलती नहीं है पदो तुम पास हो गई इंजिनरिंग की पढ़ाई पूरी हो गई है तो क्या आप भी नौकरी करने के लिए यहां से हैडराबाद भेजेंगे अरे नहीं उसे बहला नौकरी करने की क्या ज़रूरत है वैसे उसे देखे बिना में रह नहीं पाता हूं नौकरी करूंगी ठीक है तुम्हारी मर्जी तुम्हारी मर्जी तुम्हें कहा है कुछ नहीं हम तुम्हारी श्यादी करने के बारे में सूच रहे हैं नौकरी मिलने पर वो भी कर लोगी पापा इतनी महने से जो पढ़ाई की है वो वेस्ट हो जाएगी यह तुम्हारे पापा जब मैं पैदा हुई थी तब बीटा की पढ़ाई कंप्लीट करके हाइद्रबाद जॉब करने जाओंगी ऐसा कभी सोचा था अपने कभी नहीं प्यारी बच्ची आपका नाम रोशन करने के लिए मैंने राद भर मेहनत करके इतनी पढ़ाई की पढ़ना मुझे आपको कैसा लग रहा है पापा अरे बता ही नहीं सकता है रागव राओ जी उस तरफ क्यों मुड़ गए पापा इस बात कर डर है क्या क्यों बेटी कहा जा रही हो इंजिनिन एक्सम पास कर ली है ना मैंने हाइद्रबा जाकर नौकरी करके अपने पापा का नाम रोशन रागव राओ जी पहुंचे एक फोन कर देना भूलना मत है रागव राओ जी काफी दिर से आप कुछ कहना चाह रहे थे ना मैंने तो आपको बताया था कि आपकी बेटी फेल हो गई है पात होना चाहती थी ना तुम्हारे एंपी भाईया हाँ हलो बोलिए भाईया आपने कहा था ना आपकी बेटी के नौकरी पक्की हो गई थेंक्यू थेंक्यू जी पद्दू की नौकरी कन्फर्म हो गई लेकिन फेल हुई लड़की को कौन नाम देगा हम ही देंगे बात व वो भी अगर उसे देदू तो उसके बाद की चाहपुरी करने के लिए मेरा होना ज़रूरी है ना पद्दू हाई तेंथ के बाद हम आज मिल रहे हैं और बताओ ममी डाडी कैस है सब ठीक है किसका फोन था एक्स बॉइफ्रेंड का था ब्रेक अप हो गया है तुम बताओ ना ऐसा क्यों मैं उसके साथ जिन्दगी पिताना चाहती हूं पर उसे इस बात में कोई दिल्चस्पी नहीं इसलिए कहते हैं कि शहर की लड़कियों को प्यार नहीं करना चाहिए ऐसा कुछ सब कुछ डिपेंड करता है कि हमें बॉइफ्रेंड कैसा मिलता है यह सब चुड़े रहा हम दोरों यह शेहर को पागल कर देंगे ये कि वागल करता है पापा मा कैसी हो पिटी इतना अच्छा रिष्टा आया है और तुम्हें खेल लग रहा है और वैसे भी तुमने कहा था ना जॉब मिलने के बाद तुम शादी कर लोगी जॉब इतनी जल्दी मिल जाएगा मुझे थोड़ी पता था पापा मुझे अभी शादी नहीं करनी शा काओ तुम्हारी मर्जी तुम्हें का यह सब छोड़ तुम्हारी शादी होगी बच्चे होंगे तो बच्चों के साथ के हमारे दिल बहलेगा की नहीं तो फिर पापा की शादी करवा दीजिए उनके बच्चों से आप वैसे इस उम्र में शादी होना तो ठीक है लेकिन बजाग बंद कीजिए इससे कहिए कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता है नहीं होगा बैटी अच्छे हो ना मुश्किल है मुश्किल है जी पापा प्लीज देखो मेरी लडली मा तुम्हारे भले के लिए तो बूल रही है ना वह सुंदर ने लड़का देखो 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 ना मुझे सोचने के लिए थोड़ा चाहिए करी सोचकर आएगी चलो हम गाव चलते हैं यहीं वेट करते हैं वह सोच लेगी मेमस आपको मुझी कप् मेरी फाड कर दी क्या करों कुछ समझ नहीं हा रहा है हलो एक कब से फोन करी हूं ठानी सकती उठाए ना बोला ममी पापा आये हुए है इसी महीने मेरी शादी कलवाना चाहते हैं क्या इतनी जल्दी शादी तक पहुच गए है मेरी मा तो बच्चों तक पहुच गई है ब्लू तो लेके कान में रख ले फोन लेके जेब में रख ले तेरे घरवाले तुससे जो भी पुछे ना मैं जो जवाब दोंगी वही कहना ठीक है मागी इस ड्रस में पॉकेट ही नहीं है अब क्या करूं अरे ठीक ठीक है ओक है हम आगे हूं हम आगे मैंने देखा तो बताना क्या कहों मुझे ये शादी मंजूर नहीं मैगी को ये शादी मंजूर नहीं है बीच में वह कहां से आ गई आहर मुझे ये शादी मंजूर नहीं है मैं अल्रोड़ी एक लड़के से प्यार करती हूं मैगी और एक लड़के से प्यार करती है वह किसी से प्यार करती ह हुआ है पागल हो गई है क्या यह एक लड़के से प्यार करती है और आप चुप-चप यह सारी बाते सुन रहे हैं चलो बहुत हो गया सामन बंधो और घर चलो तुम रुको देखो बेटी हमें भी तुम्हारी पसंद के रिष्टे से ही शादी करवानी है तुम जिसे पसंद क इस बीच अगर वो आ गया तो तेरी पसंद के लड़के से वरना हमारी पसंद के लड़के से शादी होगी इस बार तुम बाप बेटी की कुछ नहीं चलने वाली है मैं यहां आओंगे और तुझे लेकर चली जाओंगी ठीक है ना मापापा चले गए अब छे महिनों तक कोई शादी की बाद नहीं होगी बहुत एक्साइट लग रही हो हाँ छे महिने अब फ्री हुना छे महिने के बाद पापा से बेवजे जूट का हाना मैंने अरे गधी इंडिया में हर लव की एक ही प्रॉब्लम होती है उनके माबाप और कुछ नहीं देख यहां लड़की नहीं मानी ऐसा बहुत कम होता है माबाप नहीं माने यहीं ज्यादा होता है तो अगर लव नहीं करेगी तो तेरी श पुक की तरह है वहां पर जो भी होगा वो तुझे पढ़ना ही पड़ेगा अलो मैरे जोता है एक नोट पुक की तरह तुझे जो पसंद है वो लिख पागल हो गई है कुछ भी लिख लेगी वैसे भी तेरे पिता जी ने कहा है ना वो तेरी मर्जी से ही शादी करेंगे फि तेरे हाथ में है ठीक है तो अब क्या करना होगा इतना बोलने के बाद भी पूछ रही है कि क्या करूं बेवकूफ तुने अपने पापा से जो जूर बोला है उसे सचकर मतलो चलो महीने में ही किसी हीरो जैसे लड़के को पापा के पास ले जाओं है ना चलो पकड़ते हैं किसी हीरो जैसे लड़के को अल्मोस्ट मिली है समझ कौन यह तीन यहां पे तो तीन है गधू गधू नहीं पदू इस शहर के इतने सारे हैंसम लड़कों के बीच से मैंने इन तीन लड़कों को चुना है पहले इन तीनों के साथ ट्रावल करूंगी फिर उनमें से किसी एकोफानी करूंगी और उसे गाव ले जाकर उसकी सास के लिए यम्राज बनाऊंगी इस लड़की का पती बनाऊंगी और मेरे पापा के लिए दामाद बनाऊंगी तीन महिने में बहुत गुसी गई है पर इतने रोगों में से इन तीनों को क्यों पसंद किया यह तो बता बताते हूं इसका नाम है गोखुल लड़का लोकल है इसके एक स्टेडियम एक भगल में रहूंगी नेक्स्ट इसका नाम है नानी रिटिन टेस्ट पास हो गया है और पुलीस बनने के लिए फिजिकल टेस्ट पाकी है करें रसकूल मतलब बहुत दमदार होगा और दमदार पैसे भी आएंगे पुलीस का मतलब पता है न हमारी गाड़ी को भी रोकीगा नहीं और अगर हम नरेंद्रा मोहन्शाष्ठ्री मंदिर में पुझारी है उस्य विदवान पंडित को तू ने क्या समझा एभे पैदा होने वाले बच्चे के ब्हु कदा करना होगा तो कुदली मिलोगा तो आप विदर में ह हमारेimal के सबसे पहले हमारी याद आती है कुंडली मिलवाना होगा तो आप लोग हमारे पास ही सबसे पहले दौड़कर चले आते हैं बच्चे की जर्म से लेकर उसकी मृत्यू तक सारी क्रिया करम हम ही लोग करते हैं यहां तक कि शादी के बाद जो पहला बच्चा पेदा होता उसका नाम भी हम ल वाली है तू मेरी लखी डेट तीन है तो उसी तारीक से शुरू करूंगी मैं आमीना सुपर सिन्ना बीग बॉइब लीजी गर्ल्स स्टी ओ पी स्टॉप गोकुल छ sigu सकतरा उस्टी नाम भी हम लिग डोग तेनी पैस्टिसमगो जल्स सिर्चोंटार उस है तो हम भी हम ल Bohण है। जाने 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 वो दे भाई यह बॉल यह बॉली तो बहुत अच्छी है वह लड़की भी बहुत खूपसूरत है भाई यह यह बॉल पकड़ लिया तो इसका मतलब यह खेलने आई हो अगर ट्राइ किया तो सीखने आई हो तुम दोनों बास्केट बॉल सीखने आई हो इसलिए हम सीखने आये हैं तुम सिर्फ देख सकती हो लेकिन खेल नहीं पाओगी ऐसा क्यों और नहीं तो गया अच्छा खेल सक्त स्केट बॉल की बदू हां ओके सी यू तुमारो शार्प एट एम वैसे नंबर बोलना भूल गई हो आप ही पूछना भूल गए कल याज से पूछ लीजेगा भूले ना बता दूंगी वैसे मेरे बारे में कुछ नहीं बताया हो यह वह बात भूली गया तुम दिखने में बहुत बद सूरत हो तो फिर मैं एक कमान सफेद ताज महल को ठंडे हिमाले को और तुम्हारी खूबसूरती को बताने की ज़रूद है क्या आम इना सुपर सिना वीग बॉय लेजी गर्ल स्टी ओव पी स्टॉप नानी कौन है तुम हमने क्या गलति की जो पीछा करके हमें मार रहा है में छोटी से बाप में फॉन करता हूं बाब में थूट कैसे बोलता है मुझसे सिखो तू कहां पर पार्क में पूल में कहा है बताया है वेसिकली मुझे जूट से नफरत है जूट बोलने वाले को मार देता हूँ, अभी ट्रेणिंग में हूँ इसलिए थपड मारा, एक बर पोस्टिंग हो गई तो, हलो, मैं कौन हूँ तुम्हें पता है, कौन है, महेश बाबु, इसे कहते हैं जूट, इस पे मारना चाहिए, किसके लिए मारा, इसके लिए, उसके यह नहीं, हलो सुबाराओ जी, गुट बॉर्णिंग, इसे हो, बागा, वह सुबाराओ जी कहा है, कहा था ना, कि मुझे जूट से बहुत नफरत है, फिर क्यों बोला तुमने, लगता है, छोटी-छोटी जूट के लिए हमें जान से मारता का, बागा, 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 बा तुम कानो, एक नट की, कालो, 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 क इतने सालों से कहां थी आप क्या शादी नहीं वे ना आपकी नहीं फिर तो छोड़ने का सावाली पैदा नहीं होता है कैसे क्रिम्नल्स को थोड़ा उपर उठाएंगे प्लीज मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है मुझे अच्छा लग रहा है ना पागल हो क्या कैसे बता च तो ठीक है क्यों जी कुछ हुआ तो लेना आपको है हां वैसे अभी अभी वो मुझसे टकराया तो था देखने में मैनली है टी-शिट में बहुत हैंसम लग रहा था कि सिरक जूट बोलने पर तुमें क्यों मारता है कियो भे आर से मन ने पराड क्या तो फेर एक सच बोलता हूं ग्रान से सुन ले सुना न, कल सुबह 11 बजे, मंजीरा मॉल में तेरी गर्ल्फ्रेंड को रेप करूँगा किसके गर्ल्फ्रेंड और किसका रेप करेगा तुछ तुम दोनों के पीछे जो बेक्गरांड म्यूजिक बज रहा था, उसे मैंने सुना, तुम्हारा रोमेंस भी देखा मैंने, कल तुम्हारी उसी गर्ल्फ्रेंड के साथ मैं रेप करूँगा रेप आज के बाद वो तुम्हारे आसपास ही घुमता रहेगा यहां पर नमो शास्त्री जी काल? यहांने की पूरी जर्ण शास्त्री मैं जिरन भजरन शास्त्री रहेंगे मतलब पूरी जिंदगी अकेले ही रहेंगे किसके बारे में बात कर रहे हो तुम पता है यह साक्षा तिरुमाला भगवान का प्रसाद है लड़ू प्रसाद है क्या नाई चावल का प्रसाद है अरे पहले सुन तो लो बचपर में जब इसकी जान खत्र में थी तो स्वामी जी न इसके लिए एक मननत मांगी थी कि अगर ठीक हो गया तो इसे इसी के वाले कर देंगे और यह बच गया तब से प्रमाचारी है क्रुमाला देव इस्थान में पंडिताई करने के लिए मैं जाने वाला हूं और चार दिनों के बाद अपनी पूरी जिंदगी वही पर पिताऊंगा शुभम क्या शुभम अरे जब भी कोई इसे अच्छी और सुदर लड़की दिखेगी ना तो यह अपना रास्ता बदल देगा यह पत्मावती अब भागतों को प्रसाद दो शास्त्री प्रसाद दो दे रहा हम अरे दो जल्दी अरे प्रसाद दो अब तो खुश हो ना तो अरे दे तुझे वहां नहीं देखना चाहिए जिस लड़की के बारे में वो बोल रादा कहीं यह वही तो नहीं है वो दिखने में अची है तो क्या तुझे इससे क्या मतलब है तू अपना काम कर आड़ प्रसाद दान यह मुझे कैसी लग रही त तुमें पता है क्या कैसी लेग रही है पता प्रसाद थोड़ा गरम है समल के बाटना कहां चली गई यह प्रसाद स्वारेई जी आप इतनी होट थैसली मैंने प्रसाद गरम है थthenड़ा यह देख देखे बिना आपको देजिया कोई बात ही अप इतने स्वीट है कि गरम है यह थंड़ा यह देखे बिना मैंने е खालिया प्रसाद दीजी देख ने मौ अगर माता पीता में फरोसा किया तो वह तुझे थाली में खारा न अगर लड़की में फरोसा किया न Repeats तुम जरा अपने मूझ को विराम दो अपनी जानकी के बारे में यह सब सुनना मुझको बिल्कुल पसंद नहीं है पंडित जी शाएद इसका बैंगलोर में ट्रांसफर हो सकता है वो रुख जा है उसके लिए कोई पूजा है क्या सिर्फ पूजा ही क्यों जी याग अर्चना जाप हवन कुछ भी करने की जरूरत पड़े मैं सब कुछ करूंगा लेकिन इस करनिया को हैदराबास से बाहर नही इसंहरो है थांक क्यू से थेर्फ तो और नंबर लो भी और नहीं ना की वेंजा थांक क्यों तो क्यों ह theo मध्या थे बंचाह थिए थांक बंच निपल नं मैंआ थे भूझा पंडर निकालंगी तो कहाना अपने छल्स कुष्शी आपके उनेन अप्स नंमर्ट मोरत निकाले हाँ पर हाइद्रबाद में सेलिब्रेशन के नाम पर सब ड्रिंक्स ही क्यों लेते हैं यहां तक ही लड़किया भी मुझे भी वह समझ में नहीं आता हम तू रोस पीती है क्या हाँ ची रात को अगर पीने के बाद में काम याली के बारे में बॉइफ्रेंट्स के बारे में बात करें एक अलग ही मजा आता है आचा तोब च्राट करते हैं हम पंडिची लडकियों के बारे में कुछ पता नहीं इसलिए वो easily फ़स सकता है पर first club है न अगर fail होवा तो उसके suicide के chances ज्यादा हो सकते है So उसके साथ बहुत सावधानी से रहना होगा गोकुल उसके जिंदकी में बहुत लड़किया है इसलिए वो easily फ़स सकता है पर अगर उसे लड़की मिल गए ना तो वो उसे छोड़ेगा नहीं, उसके साथ हम दोनों को ही सावधान रहना पड़ेगा, ओके, ये दोनों को किसी भी तरह मैनेज कर सकते हैं, पर तीसरा छोटे जूट पे जान ले लेता है, गल्ती से भी उसे किसी भी बात पे जूट मत ब लेगा, तुझे ही बता रही हूँ, तुने तो कहा था, दो पेक में ही तुगिर जाती है, अब तक गिरी क्यों नहीं? तुझो कह रही है, उसे सुनकर तो चार पेक के बाद भी नहीं गिर सकती, चेल बेली, अगर उसके सामने जूट कहेंगे, तो वो सह नहीं पाएगा, ल इसी मॉल में रेप करेगा बोला था उसने, बता नहीं वो आएगा भी या नहीं आएगा, हलो, हाई, हाई, आप यहां क्या कर रहे है, वो कल मैंने दो लुगों को मारा था न, वो बोल रहे थे कि तुम्हारा रेप करेंगे, इसलिए आया मैं आप किसी को मारेंगे, तो वो मेरा रेप क्युं управ करेगा यह क्या मैं आपसे लब करता हूं और सोच्bons lijynı इसे मौन अटारे अपीरीफ टेओटेय करें का vaigpanे यह एक पौर दोड़ा का माया जा कहा ज्या선 के कि ने विच अए और क्या का उसने उला है कि आप बुडा मत मानियेगा अरे सच में वो रेप करेगा कह रहा था और और आप कुछी-खुछी देखने चले आए अरे नहीं रोकने के लिए आया वे तो किया पर इतने सारे लोग है यह आ कर रोग लेंगे ना आपको यह आ कर रोकना था इतने सारे लोगों के बीच मैंने तुमारी कमर पकड़ ली कोई आयरोपने किसी के पास टाइम नहीं है इतना क्या सोचती हो तो मेरे बारे में तुमसे ही पूछ रहा हो जवाब दो आप डाट रहे हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है वो आपको समझाना था इसलिए मैंने आपकी कमर पकड़ ली बुरा मत मानियागा ठीक है आपने मेरी कमर पकड़ ली तब भी मुझे अच्छा लगा है पर इतनी देर पकड़ रहा है वो अच्छा नहीं लग रहा है मैं चलता हूँ अच्छा सुनिये अब चाते समय से पीछे मुरकर मत देखिए मचे कुछ कुछ होता है बाई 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 रंगोली कैसी लगी उसे फसानी के लिए तुम रंगोली बनवर है रहा है शुप कर से बादे में गलाना इसी बाति की तरह जिखता है बेवको वैसे मेरी बात समझ में पता दब तो बेटा नमो क्या हुआ पिता जी कह रहे हो कुछ नहीं गुरुजी यह पेरु बड़ा स्वादिश्ट है पूजा करने से पहले खा लेगा ऐसा कह रहा है मैंने खाने से मना कर दिया तो इसलिए मुझे जगणा कर रहा है क्या कहा पूजा के बीच पेरु की तरफ जाना मेर की बात माल ले ठीक है रहे जैसे पिता जी कहेंगे वैसे ही हेलो कैसे है आप आप बहुत अच्छी है जी क्या कहा है मैं अच्छा हूँ आप कैसी है जी बहुत अच्छी हूँ मैं भी तो वही कह रहा हूँ ना कि आप बहुत अच्छी है यह क्या कुछ नहीं बस पूजा शुरू होने वाली है ओम गमगडपताए नमाहा ओम भूरभुवस्वाहा तस्वितुर्वरेन्यम भरगोदेवस्य धीमेही धुयोयो ना प्रचो क्या है मेरा नाम कुमारी है ओम कुमारी नाम lou देवस्या हूं और आप कि एज हुआ है क्यों मुझसे प्यार करने के लिए इतना काफी नहीं है क्या मेरा बैग्राउंड यू चाहिए आपको नहीं बैग्राउंड नहीं चाहिए मुझे सुमो सही बोलाना इनोंने आपके पैर परता हूं आप रोक दिजे जित्रा किया वो काफी है क्यों भईया इतनी सुबह सुबह यहां कल जो लड़की आई थी ना उसके लिए वह वैसे भी आपसे नहीं पटने वाली है चोड़ दो बाई नमबर मांगने पर तो उसने दिया नहीं अब कैसे पटेगी तु देखता रहे दो दिन मैं खालूंगा उसे आज क्लास में आईग आउंटर अब बीच में में एक बास्के लिया तो आग बन करके उसी डिस्तन्स में थ्रो करना चाहिए ओक एड़ी तुम्हारे और मेरे बीच 1.5 मिटर की दूरी है तुम्हारा नोज 2.1 इंस तुम्हारी दोनों आखों के बीच 1.5 इंच की दूरी है तुमारी आकों होटों के बीच 3.4 इंचेस की दूरी है तुम्हारे होट नॉर्मली 2.5 इंचेस के हैं मुस्कुर आते वक्त 3.5 इंचेस होते हैं तुम्हारी गर्दन मुझे भावती पसंद आई 3.6 इंचेस हाइट 10.5 इंचेस डियामेटर तुम्हारे टॉप की और 3.4 के बीच सुन्दर और रोमैंटिक दिखने वाली जो दूरी है वो है 8 इंचेस तुम्हें आगे से अगर हग करेंगे तो 42 इंचेस और पीछे से हग करेंगे तो 31.5 इंचेस यह होता है देखने का मतलब अगर आपको मुझसे बात करनी है तो 99202621782 अगर आपको मेरा फ्रेंड बनना है तो पदमावती.paddu.gmail.com अगर आपको मुझसे मिलना है तो 30921-22 गांधी नगर स्ट्रीट नमर सेवन क्या हुआ? इतने डिस्टरप्ट के लग रही है? लेकिन गोकुल ने तो 100 से ज़दा लडगियों से प्यार किया है ये बात तो जानती है फिर उसे कशी क्यों बसंद गया? उस ने 100 लड़कियों से प्यार किया है, ऐसा तुझह लग रहा है और वो 100 तरीकों से प्यार कर सकत यहां रेप कारिक्रम अकेले है सोचा था पर बहुत सारे लोग इसके तियारी कर रहे है ठीक है कहा है वो मुझे नी पता तू पून लगा उसको बोलो रेप होने वाले जल्दी आने को बोलो क्या जेप कर रहे हैं जल्दी आजाओ ऐसा कहूं से वह तो छोटा सा भी जूट न है ट्राइफिक में हो वैसे तुम सेफ हो ना नहीं मैं भाग रही हूँ जल्दी आजाओ जल्दी आओ प्लीज आओ उसक्याने की बात क्या करोगे जिस समय वो आएगा उस समय तुम धर से भागते रहोगी तुम्हारे पीछे हम होंगे आगे तुम पीछे हम और जब हमारा हाथ तुमारे उपर पढ़ने वाला होगा तुम्हार नहीं तो हम लोग जले जाएंग यहां थर्टी सिक्स हलो आइफोन 10 दिलाने वाले थे मुक्य का हजारी है यहां पर फॉन बिल्टो भरी दूंगा आजा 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 एक मिनिटा लाइन पर रहो फॉन बिल्टो हो गया और कुछ अहीं है क्या तेरी तो आजा इससे मार खाने के दो हजार एक्स्ट्रा लगए तुम्हार लगए पेमेंट देना होगा वरना मैं सब बता दूंगा अब मैं जितने घुसे खाऊंगा उतने पैसे दे देना फ्लीज आपैस्स तुमों से भाइव सारश काज परदे है तुमारा नहेंगा अ ==== क्वे और बााँ क्या था गासरय परश्ट्रै नहीं झांपक शो केमारा है थाण काक्त्व थैज्मारा थीज्टे आपके साथ एक सेलफी ले सकते हैं थोड़ा सा और पास आजाए ना ठीक है वो लड़की क्या फिर से यहां पर आएगी हलो कर मागी का बर्दे है अच्छा जी इस मौके पर आपको एक पार्टी देने का सोच रहे हैं तक्षिना दो कि वही काफी है पार्टी की क्या जरू होत नापी पार्टी मंदिरमें नहीं दे सकते हैं ऐसा क्या प्रसी परतल अिसनीय घ्याना पर आही नहीं जाना चाहिए इस हैं गलत क्या है ची जाना पजहाना ही तो होता है निर्थ प्रदेर्षन हम लोग ज़रूर हैंंगे पीजी! पच्छी अच्छी अच्छी सर्च रुके सर हैं तु कौन है रहे जो मुझे रोक रहा है बांसर हूं तो फिर उचल बांसर का बतलब वो नहीं होता है अकेले नहीं जा सकते हैं जोड़ी में जाना होगा सर तो तुम्हां जाना चलते हैं अब क्या हुआ एपल के जोड़ी के साथ एपल नहीं सर एपल के जोड़ी के साथ पेरू सर तो पेरू चाहिए हलो पेरू हलो ब्रामरंबा अहां बोलिये अर्जेंटली ट्रिनिटी पब में आ जाओ बस कपड़े बदल लेती हूं मैं गुस्ते में हुझी अब जल्दी आ जाओ ठीक है यह द शार्दा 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 अरे बाबरी पिटाजी आ गए वो कौन सा राक बजा रहा है और तुम कौन सा नाच कर रहे हो उसके बब कहने पर तुम्हें यहां आने में शरम नहीं आई संगीत का अपमान करने में तुम्हें शरम नहीं आती क्या मा मा जब चोट लग जाती है तो बच्चा मा कहता है गुरुजी और जब लड़की से चोट खाता है तो लड़का मा ऐसा चिल लाता है वही अगर अंजाने में लड़की चोट खाती है तो ऐसा चिलाती है इसी तरह हर एक चीज के लिए एक चीज बनाई गई है रंग है स्वर है धंग है मेरे पास गीता है काब्या है लीजा है तो फिर अब क्या मेरी गल्फर्ण ने मुझे छोड़ दिया उसी का दुख मिटा अब अब तो रुख जा टेक्स्ट करूँ या नहीं हाई सानिया मिर्सा फूर टेनिस के लिए पास्केटबॉल के लिए पद्दू अर्यो फिलिंग स्लेपी नो हाइदरबाद में लड़किया दस बजे सोच आती है क्या तुम लड़के सोने देते हो हाई है लो क्या कर रही हो ठीक है गुड नाइट टेक एर लव यू लव यू क्यों पसंद नहीं आया क्या तो फिर वापस कर दो पसंद आया अपने ही पा नाइगा चंदा मामा एगा इसी लट लगी रहती है पर वो आई नहीं रहा है इसकर उसे बहुत ही बुरा लग रहा है एक बार तुम से मिलोंगा तो उसको तसल्ली मिलेगी ठीक है तो ठीक है था तुम सच में आई हो क्या वो कल से तुम डोर खटटा रही है और मैं निकल तुम खटकड़ारी और में निकल रहा हूं मेरा इमाइजनेशन था लेकिन अब सर्च हो गया तुम अब यह तुम अभी अभी फ्लैट पर आई हो इतनी जल्दी बच्चा क्यों थोड़ी देर बात बात बुलाते हैं इसलिए डबल मेनिंग क्यों कहा है टारिक्ट मैटर प्याग क्या सोच रहे हो मुझे भी बताओ ना वैसे मुझे यहां क्यों बुलाया है तो देखाओ ओ वो किचन है यह यह डाइनिंग हॉल है वो ड्रेसिंग रूम है उपर बेडरू मैं काऊंगा तो बुरा मान जाएगी तो बेड है यह कौन है माँ जब जिन्दा थी तब उसने होने वली बहु के लिए साड़ी खरी दी थी वैसे अपना टॉपिक आधे में रूग गिया था तो क्यों ना हम उसके बरे में बात करें हाँ टीवी देखे क्या देखो भाई टाइट हो गया क्या सारे टीम निस्चित दिशा लड़ी बुरा मन जाएगी है है वही चानल लगाओ ना कि कमर पर हाथ लगाने से इतना रियाट करते हैं क्या तूमाच मतलब तुम्हारी कमर पर किसे ने हाथ रख दिया तो पता चलेगा रखो मामली सा है इतना भी कुछ नहीं हुआ वैसे टीशेट पर टच किया ना इसलिए इतना पता नहीं चल रहा है वह अगर डारेक्टली टच कर दिया तो तुम्हारी हालत कर अब हो जाएगे पकड़ो एसे ही किया था ना उसने इतना भी कुछ नहीं हुआ टाइम बदल गया है नहीं सौंग बदल गया है यह फ्रेश इसलिए हो रहा है ना तो फिर मैं भी फ्रेश होकर आजाओं मैं भी फ्रेश होकर आओं क्या चलेगा रूम वहीं पर ना हाँ यह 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 पापा रात में तुम साड़ी पहन के आंगन में घूम रही हो ऐसा सपना आया मुझे साड़ी में फोटो भेजने को कहा बेजी ना अच्छी है ना अब मुझे में हिम्मत आई है थांकी बापा ओकी बाई ओके बेटी है अब कर दो कि अब कि अब कि अब कि कि यह साड़ी तुम्हारी मा ने अपनी बहू के रिए खली दी थी ना अकर तुम्हे सच में लगता है कि मैं तुम्हारी मा की बहू हूं तो यह साड़ी निकाल सकते हो मैं नहीं रोकूंगी पर अपनी मा की इछाओं का गला मत खोड़ो मैंने कुछ गलत कहा गया नहीं गलती होने से पहले ही बता दिया मेरी मां की बहु बनने के बाद ही मैं तुम्हें टच करूंगा क्यों काम स्यादा हो गया है क्या आज लेट आती हो नहीं कोग गुल के पास जा कर आरही हूं हमागी मैंने कहा था वो अच्छा लड़का नहीं है उसने कुछ किया तो नहीं न तो गे बचे परिशान हो रही है उसने कुछ भी नहीं किया पहले तू बाहर आजा देखा ठन के कारण बुखार हो गया इसे काप रही है तुम जो ट्विस्ट दे रही हो ना उससे बुखार तो क्या मैं प्योर शुगर भी हाई हो जाएगा मेरा मैंने क्या किया है रुको थैंक यू वो यहां च्छे बजी आने के लिए क्या रहे थे इसलिए मैं आ गया वो लोग दिखने में ही काट्रून लगते हैं उन्होंने जो बात की ही वो सीने सीने कर यहां बारिश में खड़े हो गए आपके मामले में मैं रिस्क नहीं लेना चाहता हाँ पर अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मुझे कुछ नहीं हो जाए इसलिए तो मैं आपको बचा रहा हूं हर इंसान की एक ताकत होती है और एक कमजोरी होती है मेरे लिए दोनों सिर्फ आप ही है हुलो पदमवती जी आप कैसी हैं आप सच पे बहुत अच्छे हैं अब कैसे हैं मैं तो बहुत अच्छा हों मैने भी कहा हैं प्रोधों तुम्हारा नाम क्या है लड़की मैगी तुम्हें लास्ट यर बेंड किया था ना तो तुम यहां को घूम रही हो यह इस तरह के कपड़े पहन कर दिती अजीब सी बात ही कर रहे हो इस आग में डॉल के ना जला दूंगी पद्मवती जी कोई भी अगर इन अंगारों पे कर चलो मैगी जी आप दोनों पके दोस्त हैं उनकी जान आप है और आपकी जान वह हैं मतलब जिसमें एक जान हुए अगर उसकी तभीयत खराब होगी तो इसका मन खराब हो जाएगा इसीलिए उनकी सलामतिती के लिए तुम्हें कुछ भी करना चाहिए और इस पर ग्यारा तुम्हारी खाल सुनोगी इसलिए तुम्हा पता नी चल रहा है तुम्हारी एक बार चल चुगी आप तस बच्चे हैं मेरा पेर मेरा पेर मेरा पेर नमो आप क्यों चले अंजान भक्त जब मंदिर बे अपनी समस्यायन लेकर आते हैं ना तो उनकी सलामति के लिए पुजा करना हमारा धर्म होता है तो ऐसे मैं क्या आपकी समस्याओं को दूर करने के लिए मैं इतना भी नहीं कर सकता अरे तेरे दिल में अगर इतना ही प्यार था तो त्सीदा उसे बोल क्यों नहीं देता बाद में अगर मना कर दिया तो तुछ सहन नहीं कर पाएगा तो चार दिनों के बाद प्रेमियो वाला दिन है ना उस दिन में अपने दिल के बाद कह दूंगा वैसे भी उस पल के लिए कब से वेट कर रहा हूं मैं मागी मागी ड्रेस चेंज कर रही हूं तुमने क्या कहा था ना उसका यह फोर्स लब है मैंने अगर ना कहा तो वो सुसेट कर लेगा इसी डर से आफ यह लव यू टू श्यार हो ना उन तीनों में सवही तुमें पसंद रहा बात वो नहीं है इस सब के बाद गोखल वहां गया लाइफ मैं फॉर्स ताइम बोल रहा हूं आई लव यू पद्दू अरे पहले इसे हा अरे तुमने दोनों को आई लव यू कैसे कह दिया वो मर जाएगा इसलिए उसे भी आई लव यू कह दिया इसे बुरा लगेगा यह सोचकर इसे भी हां कह दिया तो अब तो सिर्फ नामी ही बचा है ना उसे बुरा लगेगा तो क्या उसे भी आई लव यू कह दोगी हां वो भी कहीं हर्ट ना हो जा इसलिए उससे हर्ट होगा इसलिए आई लव यूटू तीनों को अलव यूटू कैसे कह दिया पापा का कॉल आया है बोली पापा पेटी पद्दू अमेरिका से छे महिने में कुई आयेगा यह तुमने कहा था बात कहा तक पहुंची बता दोगी तो हम अपनी तयारी कर लेंगे भगवान तीनों पसंद है इसलिए तुमने तीनों को आई लव यू कह दिया और तुम्हारे पापा फोन पे फोन करके अमेरिका वाले से शादी करने के लिए पूछ रहे हैं यह टेंशिन में कॉन टेंशिन में कॉन टेंशिन में मर जाओंगी में मर जाओंगी यह सोचकर नहीं पर तुम्हारे दुपट्टा खराब हो जाएगा यह सोचकर मुझे इतना बुरा लग रहा है तो मेरी बेस्ट्रेंड अगर मुझे दूर हो जाएगी तो मुझे कितना बुरा लगेगा पागल तीनों से आई लव यू क्यों कहा यही सोच रही हो ना हर लड़की चाहती है कि उसका पार्टनर उसे बहुत प्यार करें पूरे दिन में एक बात करने के लिए पूरा दिन इंतिसार करें उसकी छोटी छोटी खुशियों का खयाल रखें वो उसकी लाइफ में सबसे इंपो मुझसे प्यार करते हैं यह सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा तीरी मर्जी पर भी वेरी कैफुल यह क्या तुने आज़ी क्या पहल लिया तू जब यहां आए थी तब कैसी थी ऐसी ही थी ना तुझे देखकर एक चीज़ समझ गई हूँ लड़कियों के बदन पर जितने कपड़े कम होते हैं टेंशन उतना ज्यादा होता है मैं शानती से रहना चाहतू इसलिए पहना हाई गोकुल हाई पद्दू क्या कर रही हो तुम्हारे बारे में ही सोच रही थी अच्छा क्या तुम्हे मुझे आयले भी कहा था ना उसी की बार में सोच रही थी गोकुल मेरे भाहिया का ओर रहा है मैं बात मी कॉल करो ओके बाई ओके डार्लिंग आयल भी वेटिंग हाई नमो हाई पद्मवती क्या कह रही हो तुम्हारे बारे में ही सोच रहा हूं चुम्हान युद भी विखा वही क्या रहा है एक बात कहूं तुम्हे कल जब से आयलव यू तू कहा है ना मुझे किसी चीज का होशी नहीं है अच्छा मैं भी वही सोच रही थी नमो एक में ठोल करूँ हाँ बड़े भाया का कॉल आ रहा है हाँ ठीक है पद्दू ठीक है हाई नानी तुम मेरे बार में ही सोच रहे थे ना तुम्हें कैसे पता मैं भी तुम्हारे बार में ही सोच रही थी पद्दू तो मुझे तुम्हें देखने का मन कर रहा है, एक सेलफी भीज सकती हो गया? अभी? प्लीЗ बेज़ दो ना, उके ठीक है . क्या हूप बेजने को कह रहा है , उससे नीद नहीं आ रही है , इसलिए मुर्जी के लिए लिए कराा है , हेवा नहीं आ रही है , थ़ड़े लिएपया करना , क्यामाँ , ओके ऐसी फोटो दिखकर वो कैसे सोयेगा बेवकूफ वैसे तुझा प्यार करती थी तब तुने कैसे मैनेज किया अभी तो किसी भी तरह मैनेज कर दिया यह लड़के ना प्यार करने से पहले अलग होते लेकिन बाद में बदल जाते हैं लव से पहले कार से उत्रेंगे तो दरवाजा वही खोलते हैं खाने की टेबल पर कुरसी खीचते हैं टीशू पीपर भी वही देते हैं और सब कुछ सही होने के बाद शादी हो जाती है तो प्लेट में खाना भी तुम्हें ही देना पड़ता है उसके घर में साफसफाई भी तुम्हें ही करनी पड़ती है पद्दू को बुखार आने पर ये कैसे रियाक्ट करेंगे, पद्दू को गुसा आने पर ये क्या करेंगे, पद्दू को अगर किसी ने रुला दिया, तब ये क्या करेंगे, ये सेब टेस्ट करेंगे, कौन बनेगा पद्दू का पती, ये इस टेस्ट में डिसाइड हो क्या तो और क्या तू भी स्कोर देना शुरू कर दें तू दूसरा वाला भी कॉल कर रहा है अम गमगड़ पता है नमा अपना नाग पकड़ो अप सच्चे मन से भगवान का नाम लो अरे उसका फोन उठाने लिए तू नाग क्यो पकड़ा तू भी अपना नाग पकड़ ले तीसरा वाला स्वालें पर दूम जाटिंग मगल मेरे के पूजा स्टार्ट करें अरे मोबाइल हवार में डाल दीजिए फेस्बुक भी भाई हेला भाई खेलो यार क्या हुआ है तुम्हें मागी नमोने भी मेसेज़ पेज़ पेज़ है देख क्या रहा है च्छेज बेचारा या करण मुझे कुछ समझे आरा है यहम डाल रहा है थोड़ा सोच के तो कर दा कर रहा है मेल नमू नमू अरे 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 यह मेरा फोन है अरे मेरा फोन बर्बाद कर दिया तुन्हे क्या करतीया अलो अलो तुम्हें अपना फोन सालेंट पे गो रखा इतना इंपोर्टन कॉल नहीं था फोन नहीं उठाओगी तो बार हंगा हो जाएगा अरे बापरे, नानी गोकुल कितना प्यार करते हैं यह तीमों तुस्से लेट स्टार्ट कांटिंग प्यार करते हैं यह तीमों तुस्से नमो नानी के इकवल कॉल以及 गोकुल के एक कॉले हमा तो फिरविक्त का उत्था हैं मतलब थुपरे कोई वर्लक बतारी यह क्या अब कॉल करके बतारी हो क्या ठीक्री qo कॉल कॉल के किए उधिक्ट हो गए हो आँ सच में कुछ नहीं हुआ है नानी, मेरा फोन काम नहीं कर रहा था, इसलिए मैं टच में नहीं रह पाई, बस यही बात है मुझे फ्रेश हो कर बहार जाना है, मैं बार में कॉल दीए, बिस्किट लिने में मार्केट नाया हूँ, अब सॉरी, ओय, पदमावती, थुमकते हुए कहा जारी तू, चला जा, थुमकते हुए जारी यह किसे कह रहा है, तुमें नहीं कहा, अपने डॉगी को कहा, मेरे डॉगी का नम पदमावती है, तुम नहीं क्यू मारा, मेरी फ्रेंड का नाम उपने डॉगी को दे दिया, तो तुम्हारा नम पदमावती है, यांती मैंने उसका नाम पदमावती क्यू रखा, मेरी एक सुन्दर सी गल्फिंड थी, उसका नाम भी पदमावती था, उसे मार्केट में, मंदिर में और पप में गुमाके, मैंने बह पताती, चल, कितना बोल रहा था, वो देखा नहीं दोने, उससे यूज करके, हम अपना टेस्स नमबर टू कर सकते हैं, अभी अभी जब हम दुनों टक रहा है, तब हम दुनों के फोन्स बतल करें, उसके कुत्ते का नाम और मेरा नाम एक ही है, वो बहुत सुबान चलाता ह ये तीनों का और टेस्स से क्या समबंदू सकता है, तेस्स नमबर टू, पदू के बारे में, कोई अगर गलत बात करेगा, तो वो क्या करेंगे, हम, बालेंस बेग स्रीन पर देख रहा है, पदू, कौन, ए तू कौन है, फोन किस ने किया, मैंने, तो फिर बोलेगा कौन, मै नहीं, तो फिर बोलो ना, मुझे पदमावती चाहिए, पदमावती यहां नहीं है, मुझे उसकी जरुवत नहीं, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया, एई पदमावती, तो चुप नहीं रह सकती, पदमावती नहीं है, तो ये पदमावती कौन है, वो पदमावती अलग है तो पदमावती को कौन नहलाएगा 25,000 में खरीदा है हाँ बिल्कूल पहले 30,000 मांग रहे थे बात में 25 में मानगे यह कहीं भी रहो तुझे क्या पहले फोन रेखो पदमावती के बदन पर साबून सूख रहा है यह बहुत जुबान चला रहा है तो तेरी तो क्या पदमावती उसे इतना क्यों फील हो रहा है हेलो पदमावती जी से मुझे बात करनी है थोड़े इसी परसनल बात है अपको समझ में नहीं आएगा हां ऐसा क्यी काम कर रहा तुम दोनो बोलाना आप नहीं समझेंगे ज़रा उनको फोन दीजिया न पदमावती नहा रही ह तू आपे क्या कर रहा है अरे तो नहाने के बाद उसका बदन को पोछेगा बदन तू पोछता है क्या पदमावती को 25 जार में मैंने खरीदा मैंने पोछुगा तो तू पोछेगा तू है को तू अपना नाम बता इससे पहले जिसने फोन किया उससे पूछ ले तू हलो रख यह क्या हो रहा है तुझे नहला रहा हो तो पूरे शहर को फील हो रहा है हलो पद्दू क्यों रहे तुझे भी पदमावती चाहिए और कितने लोगों को चाहिए पदमावती उसे भी पदमावती चाहिए और तुझे भी चाहिए पदमावती के लिए किसी और ने कॉल किया तू क्यों पूच रहे हैं पाई पाई गड़ी को फचीन हजार में खरीद आए नहीं है तू पोच आगा हैं इस से पहले दो लोगों ने फोण किय था उनसे पूछना पता देंगे यह क्ये इसका ऐड्रेस मेल गया पाई पदमावती को नहिलाने वोला तुही है क्या उसका बदन भी मैं ही पोस्ता हो पदमावती का बदन तुही पोस्ता हो पहुचता है ना उसको नहलाने वाला भी मैं हो तुझे मेरी पदमावती को तू नहलाएगा तेरा वो हाल करूंगा कि तू नहाना भूल जाएगा पदमावती को नहलाया जब कहूंगा तू बारोगे उसे पोछा कहूंगा तो भी मारोगे तो शुरू करो ना भाई पढ़ दूलूंगा वै जाये ना सर अरय भापने तेरी तो अ अ तुझे कभी नहां लाओंगा तुझे का रिशे अ मैं भी नहांगा हुआ, मम्मी, कहां परो, आ रहा हूं, ओके, ले पीजी, हाँ, दिख गई है, हाँ, दिख गई, क्या हुआ, लेगता है, चोड बहुत ज्यादा लगी है, कल तीन लोग आया थे, बहुत बारा मुझे, आपका फोन लेकर गया, और मुझे मेरा फोन नहीं दिया, वैसे वो तीन आपके रिष्टेदार है, नहीं, मेरी बॉइफ्रेंट्स है, तीन तीन बॉइफ्रेंट्स, हाँ, चीक है, तीनो में से ज्यादा पिटा है किसने की, मारखाय वेक्ती से पूछना चाहिए, हॉस्पिटल गए की नहीं, तुम लोग पूछ रही हो, किसने ज्यादा मारा है, तीनो ने जम कर लात घूसे बरसा है, आप तो खुश हो ना, कितनी खराब हो तुम दुनो, इंडिया में 500,000 के नोठी नहीं बैन करने चाहिए, तुम जैसे लड़कियों को भी बैन करना चाहिए, तीनो ने एक जैसा मारा है, मतलब तीनो टेस्ट में पास हो गए, अब क्य करेंगे, लंच करके बाद में सोचते हैं, ठीके ना, बनाया किसने है, ये टेस्ट, ओफिस, टेस्ट, ओफिस, टाइम, किसके पास खाना बनाने को, कल से काम वाली रख लेते हैं, वही खाना बनाएगी, अब चलो यहां से, घर में कोई है ही नहीं, तो काम क्या करों, अपन अग्या, कम आँ, बैस्क बाद में से, आप तो काम से, उफस कहीं थे, इसलिये, अपनी काम से गई थी तो तुने यहां साम काम श्रू कर दिया, अपनी काम तो तो नहीं काम कर दिया, पूरा रेकॉर्ड है मेरे पास मैम साब आपके पैर पढ़ती हूं सॉरी माफ कर दो तुने अपनी मर्जी से मेरा बैड इस्तमाल किया बदल देती हूं मैम साब तेरी तंखवा कितनी है पांच हजार इस महीने तीन हजार कट रूम चार्चिस मैम साब ज्यादा मत बूल रेकॉर्डि पुकु फीवर है तुम्हार ले बैड अरेंच कर दिया गया है वह आती ही परफॉमंस स्टार्च कर देना ठीक है कौन से ताइंप राएंगे वह नमो को मैने 10 बच पला है गोकुल को 11 बच पला है नानी को 12 बच बला है तीनों क्लैश नहीं हुने चाहिए ना ओ दस बच का है फर्स्ट पार्टिसिपेंट नमो है हम फर्स्ट नमो कहाना तुन्हें यहां तो गोकुल आ रहा है मुझे सच में बुखर आ जाएगा मैं जा रही हूं मैंगी अब क्या होगा पता नहीं मुझे कु समझ में नहीं आ रहा है डालिंग यह सदेनली क्या हो गया क्लायमिट चेंज की वजह से ध्यांद रखना चाहिए ना खुद का अब अच्छानक से क्लायमिट चेंज होगा तो कैसे बता चलेगा ना ठीक है डॉक्टर ने क्या कहा है स्यादा तेर किसी से बात मत करना काया है तुम चले जाओ वरना क तो यहां किया तो ठीक है ध्यांद रखना टेक है बेबी बाई तुम यह कौन है मेरा बॉइफ्रेंड कौन है वो मैगी का बॉइफ्रेंड सिर्प मुस्से मिलना अच्छा नहीं है ना इसलिए उसे भी मिल रहा है सिर्फ मुझसे बात करोंगे तो अच्छा नहीं लगी का ना उससे भी मिल लो दीजियो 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 अब बॉइफ्रेंड हो गया बताया उसने तुम उसके बॉइफ्रेंड हो ना बताया उसने किसी से स्यादा तेर बात मत करना ऐसा का है तुम चले जाओ अक्रों किसी ने देख लिया तो वहां देखो तुम दवाई टाइम पे खाना मैं तुम्हारे लिए पूजा करूंगा बाई पदू टेक केर थांक यू तुम्हारे पूपर क्यों हो कौन तुम मैं काम बाली हूं वो आदमी कौन है मेरा बॉइफ्रेंड है देखने मैं तो हीरो लगता है बेचारे का बुरा टाइम चल रहा है पूर टेस्ट कौन था वो एक मेरा बॉइफ्रेंड है और दूसरा मेरा बॉइफ्रेंड पूर टेस्ट क्लाइमेट चेंज है ध्यान देना चेंज हो जाएगा ऐसा मैंने कभी नहीं सोचा था करेक्ट है वैसे डॉक्टर ने क्या कहा किसी से ज्यादा देर बात मत करना ऐसा का मां क्यों तुम्हारे पापा ने जो कपड़े बेजेते हैं अच्छे लगे मां वही पहनी है मैंने अनिका सोचा था पर तुने मना किया न इसलिए रुक गए ठीके ठीके मां फ्रेंड्स आ के मात में कॉल करती हूं ठीके ठीके बाई बटर स्कॉच विद आलमंड केक रेडी है मैं साब आलमंड नहीं बेवकूफ कहीं की आमंड वही तो बोला आलमंड बोद एक रेडी है क्या सारे बॉइफ्रेंड्स को बता तिया है नहीं बता और तू भी मत बताना इससे क्यों पता चलेगा तो पाटी करते हैं बाहर चलत है कहकर परिशान कर देंगे तो शांदी से मना ले ना तो है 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 क्यों नानी इस टाइम पर क्यों आए है कल पद्धू का बट्डे है ना 12 o'clock विष्क करके उसे सर्प्राइज देने आया हूं है 12 o'clock को विष्क करना सप्राइज है पर पद्धू घर में नहीं है वो बाहर करते मुझे घर में कोई रूम देता है ठीक बारा बज़े मैं बाहर आ कर उसे फिषक करओंगा वह चौक जाए यह सुनकर वह क्या मैं खुद भी चौक गई हूं प्लीज़ प्लीज़ प्लीज-प्लीज-प्लीज-प्लीज-प्लीज-चौम तुम यज तुम्हे इस घर को गेंग लीडर हो रुस्तम गुंडा दबंग तीरे से उपर आजाओ आप सोचा बड़ी दिवार होगी पर छोटी थी आउं सामने दिवार पर बाग है रहे लेकिन तेरे सामने शेर है रहे यहां देख यहां देख जैपमन स्वामी स्वामी आपने नजाने इस देश की कितने लोगों के दिल चुरा लिये हैं अब उन सारे लोगों के घर में मैं चोरी कर पाऊं ऐसा आशिरवाद दीजिये स्वामी मैं किसी को follow नहीं करता, जो करता हूँ खुद ही करता, आप ऐसा ही कहते हैं न, मैं अभी चोरो में किसी को follow ना करूँ और जो भी करूँ खुद ही करूँ ऐसा आशिरवाद दो स्वामी ठेक है स्वामी, जबन अंधेरा होता है कोई तो आया, बापरे, बच गया अभी दो घंटे बाकी हैं तुम यहीं पर रुको और दो घंटे यहां से निकलना होगा कहीं और देखना होगा अब भापरे इसकी तरह अगर वो लोग भी आ गए तो क्या होगा क्या कर रहा है आप उनकी बॉइफ्रेंड हो ना पदमवधी को बड़े विश करने के लिए हूँ आप उनके बॉइफ्रेंड हो ना ठीक है तो चलिए एक एक करके आए तो मैनेज कर सकते दोनों गर साथ में आगे तो क्या हाथ मैनेज करेंगे हाँ हाई हम सूची रहे थे कि दोनों को सप्राइस के लिए देने के लिए आए काम करो रूम के अंदर हमें कहीं पर चुपादो और बारा बजे हम पद्दू को विश्च करेंगे क्या सवीच नाहीं और दो गंटे बाकी है तुम यहीं पर रुको इससे पहले यही डियालोग उसे भी कहा था, यहां पे पी काम नहीं होगा तुम इसी रूम में रहना बाहर मताना मेरी सबज में तुकुछ नी आ रहा है, आखिर यहां चल के आ रहा है यहीं क्या कर रही हो- सब्सक्रापने का रिख हो- मैं उसकि रहाए हो- अबिस का रहा है ?? तो दूं अरह jiai क्या को वही कर रही हो आखिली सभूju पर झूड़ कर यह तिन नीचे क्या कर रही है आखिले जो ढ़ल और पर छोड़ कर यह नी इंच्वर कर रही है इसलिए मैं बोल रही है आजून को जाके सच बता दो हज़ा ए कौन है तू चोर हूं तो अपने बाप का खर समझ के घुसा है क्या तो चिलाओ की क्या जब उनने सचाई के बारे में पता चल जाएगा तो वह आप चिलाओ तो फिर मैं चिलाओंगा हाथ दिखाओ अच्छी है यह क्या में सा भूंगुटी ले राप कुछ भूल भी नहीं अब उपर वो तीनों है तो क्या बॉल सकते हैं क्या बात है स्वामी आप तो महानो आप चलाओंगे वह आजाएंगे स्वामी एक महान चूर जैसा करता है ठीक वैसा ही करवा रहे हो स्वामी तुम भगवानों के भगवानों स्वामी अ क्या में साब अनजान आपके पीछे हाठ डाल आपको बोल भी नहीं रही इस साडी में तुम बहुत अच्छी लग रही तेरी तो रोज तु क्या करती है जा कर देऊ सवामी तेशल स्थिति में तुमने मुझे स्पेशल प्लेकेज दिलवा दिया आप सच में भगवानों स्वामी कब से स्वामी स्वामी चिला रहे हो पहले ये बताओ ये स्वामी है कौन मेरे पापा मेरी शादी छे महीने में करवाना चाहते थे इसलिए पवन कल्यान जैसा किसी लड़के से शादी करने के लिए इंटीनों को सलेक्ट किया था मैंने तुम ने लास मोमेंट में आखर सब खराब कर दिया अगर तुमने मुझे इस तरह से धोखा दिया ना तो ये पावन कल्यान को दोखा देना होगा क्या सच में तुम मेरे कल्यान जी की पैनों अब देखना मैं तुम्हारे प्यार के लिए क्या करता हूं आज रात को 12 बज़े तक मैं सब कुछ मेंच करूँ गा सुनो हज़ाओ अब जो गेम मैं शुरू करने वाला हुसमें एंटर्टे आज हमारे पद्दू का जनम दिन है यार, सब लोग ऐसे रूम में रहोगे तो कैसे चलेगा, कुछ पूछूगा तो सर्प्राइज को होगे, है, दस ताल के बास सर्प्राइज याद देहागा, एंजॉइमेंट याद आएगा, ओ, असल में तुम होगा, देखिये, आप इने बता देजे कि मैं एंट्रेटेन्मेंट करने के लिए आया हूँ, आप जाकी ने जो भी कहानी बतानी है, बता देजे, जाहिए, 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 एक मेरा बॉइफ्रेंट, दूसरा मैगी का बॉइफ्रेंट, एक मैगी का बॉइफ्रेंट है, दूसरा फ्रूटी का बॉ मंद क्या है अरे वो बेवकूप गद है तेरे पास हेड है कि नहीं है ना अरे है तो गाना मैं टेंशन से मर जाओंगी लग रहा है फ्रूटी ने जैसा कहा था उन्हें सच बता देते हैं जरा देखो उसे वो कैसा है हमें मारे का तो हमर जाएंगे मैं अपने मन की बात बता द दस तल के बाद सर्प्राइज याद नहीं रहेगा इंटेन्मेंट रहेगा आई वांट दिस एंटेन्मेंट तुम गाओ ना हरे चुप रहने से कोई फादा ने गाओ मैं बस बात रूम सिंगर हो तो तो लाइब शो में कभी नहीं जाना गलत है तो गाएगा तो हफता चले बढ़ा बाई कैसे वाद तुम्हारी तो जैसा में किह रही हैं वैसा कर चप चप इसे लिए हैं सुनों सुनों सबके डॉट्स को खत्म करने के लिए ही मैं यहां हूँ वैसे मितस्तल के बाद सर्प्राइज याद नहीं रहेगा इंटेन्मेंट रहेगा आई वांट दिस ए यहां पर है चुप रहो तुम मैं कहां लेकर रहा हूं रिंग चेन वालेट यह सब लाए है ना देदी जी क्या बोल रही हो मेरे पास कहां यह सारी चीजे वैसे में तुम्हारा भाई का मुझे भाई कहते है पहले इन्होंने कहा तक गिफ्ट लाए है आप मना कर रहे हैं जू है पापा फ्रेंस टाइम में बीना बर्डे मना रही हो ना ठीक है बेटी मैं बाद में फोन करता हूं हलो गहरा बास में है नीचे तक आगए है पदू बदू विश्या बार्डे बाद बाद है यह अपिवर्द्दे पदू दनीमत एकना मार खाने के बाद विविग नहीं निकला सुनो मैं तो सिर्फ एंटेटिनमेंट के लिया था लेकिन तुमने मुझे बहुत मरवाया अजय में प्रवाय कैसे कर सकती है कैसे तीनों एक सात्गहर पे आ गए इस अब डिके मेरा सर गूम रहा है यह सब क्या और है में सब क्या हो तीक हो इसरा मुझे मिलने आ रहे हैं तीनों को लाइक लेने के लिए अगर मों तीरी बात को अच्छे से समझ पाते तो कितना प्लिटे आकल नहीं है क्या तु अभी किस हालत में कुछ पता है वो दिनों तुझे प्यार करते हैं कितना दिल से चाहने लगे हैं तुझे तुमारी ममी नी छे महीने का टाइम दिया तो भी खत्म हो रहा है कम से कम अभी तो उनमें से किसी को सिलेक्ट कर लो तो मैं लाइफ म मचे तुमसे कुछ पूछना है और मुझे तुमसे कुछ कह रहा है इस बारे में फॉर्स टाइम तुम्हीं बताना था इसलिए कब से वेट कर रहा हूं पद्दू पहले मैं बताओंगा पद्दू प्लीज बोलो मुझे ऐसा है कि पोस्टिंग गया मैं बास्केट बॉल के नैशनल्स में सिलेक्ट हो गया पद्दू तिरू माला देव स्थान के सबसे बड़े पुजारी का पद मुझे मिल गया है पद्दू यह मेरा ट्रीम था पता है पता है तुम्हें मैं बच्पन से आज के ही दिन का वेट कर रहा था मेरे लिए इतना ही इंपटेंट है कि मुझे तुम पसंद ओ या गेम पसंद है मैं तयार नहीं कर पाओंगा तो फिर तंब डित करलो तुम्हाली मैं इंपटेंट हू या करियर मेरे जतनी Patreon तुम लैफ में किसी और चीज़ को दो यह मुझे पसंद नहीं काम में बेजी होकर अगर तुम मुझे टाइम नहीं दे पाए तो वो हमारे बीच के जगड़े का कारण हुआ तो हम दोनों में से तुम्हें किसी एक को चुड़ना होगा झाला होगा तुम्हें से तुम्हें। तो मेरी जान हो पद्दू, जान, जान हो मेरी, एनिटिंग फॉर यू पद्दू, मेरे लिए तुम से बढ़कर और कुछ भी नहीं है पद्दू, हाई, क्या हुआ, तीरु माला देव स्थान के सबसे बड़े पुजारी का पद मुझे मिल गया है पद्दू, मुझे ऐसा है की पोस्टि मिल गई, मैं बास्केट बॉल के नैशनल्स में सिलिक्ट हो गया हूँ पद्दू, यह सब तो गोड न्यूज ही है न, तो इतनी डल क्यों लग रही है, उन्होंने कितनी मेहनित करके अपना करियर बनाया है, तुछ से पागलों की तरह प्यार करने लगे हैं, उनके लाइफ के साथ कैसे खेल सकती है तू, तुम सिफ लव को लेकर ऐसा सब कर रही हो, अगर फ्रेंशिप को लेकर ऐसा करती तू, तुमारे साथ मैं कभी नहीं रहती, मैंने सच में यह एक्सपक्ट नहीं किया था, मैं तो बस तू, मेरे फ्रेंश को तीन लड़कों ने धोका दिया, तो सुनने में कैसा लगेगा यह मुझे पता नहीं, पर जैन्यूली लव करने वाले तीन लड़कों को मेरे फ्रेंशिप ने धोका दिया, यह सुनकर मुझे बहुत घेन आ रही है, मेरी बेटी ने सीटी जाके तीन लड़कों से प्यार करके उनकी जिन्दगी के साथ खीला तुम्हारी मौ और पापा को अगर पता चलेगा तुछरा सोच उन पर क्या भीदेगी बेवी का बेटी की तरह और बेटी का मां की तरह खयाल रखाया मेरे पती ने और उनको ऐसी लड़की मिली मा तुम्हारे घर बेटी पैदा नहीं हुई है बलकि शत्रू हुआ है ऐसा कहा था पंडिची ने वो बात अब तक मेरे पती को नहीं पता चली इसके पिताजी कितने माहा ने ये मुझे आज पता चला तीन लड़कों से प्यार करती है ऐसा कहने से पहले इतने सालों से प्यार करने वाले तुम्हारे पिता का खयाल नहीं आया तुम्हारी पसंद के लड़के से शादी करवाएंगी ये तुम्हारे पिताजी ने वादा किया था ना अब जाखे मैं तीनों के साथ घूमती हूँ ऐसा कहोगी अपने पिताजी से मुझे कुछ पी समझ नहीं आ रहा मा तुम भी बताओ न मैं क्या करूँ प्लीज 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 तुम इसी वक्त मेरे साथ कहोँ चलो तुम्हारे पिताजी ने जो लड़का पसंद किया उससे सशादी होगी बात वो नहीं है मा और कुछ मत कहो चलो मा मा प्लीज मा प्लीज मा अरुआ के प्लीज बीटीज अगई हाँ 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 वाँ हेई पापा शब्द सुने उए कितने दीन होगे तुम्हें पता है हाँ हाँ क्या वो इसे हो अ चयों महीनों में जो लड़का अमेरिका से आने वाला था ना वो नहीं आया इसलिए ये ये इतनी परिशान रहने लगी है आजकल क्यों बेटा क्यों इतनी से बात पर दुखी हो रही हो पगली गई की आजा आओ तुम्हें अगर उनके घर में कदम रखना होता तो उनकी किस्मत 25 साल पहले उनके घर में कदम रख चुकी होती उनकी बदकिस्मती है देखो वहाँ जो झाल झाल लगता है आपकी बेटी किसी चीज को लेके बहुत दुखी है आपको जाके पता करना चाहिए कि आखिर बात क्या है उन तीनों को बिना कुछ बता यहाँ चले आई यहाँ तक कि उनसे सौरी भी नहीं कर पाई एक बात फोन कर लो गया प्रीज तुम चले आईएं ना आप तुमारे पीछे कुछ भी बोलते रहेंगे जाने दो ना फिर से उनसे मिलना मत अपनी मा की बात मान लो प्लीन आपसे एक बात बतानी थी बोलो ना हाइतरबाद में मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई पापा एक नहीं तीन गलती हैं तीनों से प्यार करें हो यह का न वो तुम्हारे लिए अपना करियर सक्रिफाइस करके पागलों की तरह खुब रहे हैं उनका क्या होगा यह सोचकर दुखी ओफ यह सब आपको कैसे बता पापा हूं ना पता चल जाता है आपको पता था तो आपने मुझसे पूछा क्यों नहीं तुम मुझे बताना नहीं चाहती थी ना पापा तुम्हें मैंने सिर्फ आदराबाद भेजा छोड़ नहीं दिया छोड़ देना मुझसे नहीं होगा मैंने जानकुछ कर नहीं किया बापा सब कुछ अंचाने में अब तुमने कह दिया न मैं समाल लूँगा ठीक है रागाव राओ जी हां मैं हूँ बैठिये आपने मिलने के लिए बुलाया था घर में कोई पूजा करवानी है क्या रागाव राओ जी मैं हूँ बैठिये आप कुछ बात करना चाहते थे एक और आने वाला है उसके आने के बात करते हैं जी अच्छे वैसे आपको किस बारे में बात करनी थी बस तो मिनए वह देखें वह भी आ गया एक्सक्यूज मी सर आए बैठिये अब तो यह भी आ गया हमें क्यों बुलाया बताईए ना परिचे करने के लिए मेरा नाम है रागाव मैं पद्मावति का वही पद्दू का फादर हूँ पद्दू कैसी है परिचे खत्म होने के बाद बात करें है आप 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 गोकूल अंकल पद्मावति मेरे पास बास्केटबॉल ट्रेनिंग के लिए आई थी और हमारा परिचे हुआ सिर्फ परिचे है एक्चुली पद्दू और मैं प्यार करते है पर वो सड़न यह कफते से दिखाई नहीं पद्धू कहा है अंकल यह क्या बात करने है है परिचय होने के बाद बात करते है मिरा नाम नामी है पद्दू कुछानते हैं यह इनको शाहद कुछ कनफीवजन है मेरे आप वह मुझ Gregory करती ऐसा उसने मुझे बोला था नाम नाम नरेंद्र मोहन शाष्त्री मैंने इस पद्दू से प्रेम किया है यह उसकी फोटो क्या आप दोनों भी इसकी बात कर रहे हैं इसके लिए मैंने सब कुछ न्योचावर कर दिया है इन दोनों ने भी यही कहा वही तो समस्या है यह है मेरी बेटी के कारण जो तुमने खो दिया था तिरुम अलम है पुजारी का पोस्ट उसकी वज़े से तुम्हारे करियर स्पॉयल हो गया, इसलिए मेरी बेटी दुखी है उसका दुखी होना मुझे पसंद नहीं उसकी वज़े से तुम्हारी बरबादी मुझे पसंद नहीं इसलिए तुम्हारे बीच जो कुछ भी हुआ उसे जिंदगी में स्वीट मेमरी के तौर पर याद रखोगे या बैड मेमरी के तौर पर याद रखोगे तुम्हारी मर्जी लेकिन एक बात ये जरूर याद रखना, ये बात यहीं पर इसी वक्त भूल जाना है मैंने अपनी बेटी की दूसरी शादी करने के लिए या का आपने, दूसरी शादी करवाएंगे, आपके मर्जिया ही हमें बुला लिया, जो कहना था कह दिया तीनों को तीन कवर दिये, बद्दू के शादी किसी और से करवाएंगे ये कह रहे है, सब कुछ आपको ये डिसाइड करना है तो फिर हमें क्यों बुलाया आपने मा, तुमने सच में प्यार किया है, तुम्हें पता है कि मेरी बेटी तुम तीनों से प्यार करती है, अब तुम्हारे करियर भी तुम्हारे हाथ में ही है, तब नहीं, उसके लिए अब सक्रिफाइस करो अपने करियर को, उसके लिए जो सक्रिफाइस करेगा उसके साथ मैं प्यार करने वालों के बीच कुछ गलती हो जाए तो गुस्सा गलती प्यारा चाहिए प्यार करने वालों पर नहीं दूर करनी चाहिए गलती को इंसान को नहीं मतलब वो हमारे करियर के साथ खेल सकती है और हम उस पर गुस्फा भी नहीं उतार सकते है ना कौन सा करियर किसका करियर मेरी बेटी ने तुम तीनों में से एक को सेलेट करने का सोचा अगर उसने तुम्हें सेलेक्ट किया होता तो तुम्हारा करियर अच्छा और तुम उसका अच्छे से ख्याल रखो इसलिए SI की पोस्टिंग मैंने तुम्हें दिलवाई इसके बारे में कह रहा था इस लड़के को SI की पोस्टिंग दिलवा दीजे शायद वो तुम्हें ही सेलेक्ट करेगी इसलिए सेंटरल मिनिस्टर से मैंने बात की और सेलेक्शन कमीटी से तुम्हें लेटर भी मैंने ही भीजवाया इसे नैशनल्स के लिए सेलेक्ट कर दीजे ये काम जल्दी हो जाना चाहिए तुम्हें तिरुमल में पुजारी का पोस्ट मिला, उसकी वज़ा मैं हूँ ये लिजे, इसे पुजारी का पोस्ट चाहिए तुम सब जो अभी मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ कह रहे हो न, उस मैं की वज़ा सिर्फ मैं हूँ अब तक पद्दू को भी नहीं पता, उसके इंजिनिरिंग में फेल होने पर भी उसे वहाँ पर जो नौकरी मिली उसकी वज़ा भी मैं ही हूँ, जब से वो वहाँ शेहर में गई है, उसे हर चीज से मैं ही बचाता आ रहा हूँ मैं तुम्हारा प्यार गलत है, ये बात मैं नहीं कह रहा, मेरी बेटी को समालने के लिए ये प्यार काफी नहीं है, अपनी ये जिन्दगी मैं अपनी लिए नहीं जी रहा हूँ, इसलिए इतने सालों तक मैं उसका अच्छे से ख्याल रखने वाला काफी नहीं उसके लिए, म यह शादी मेरी मर्जी से नहीं हो रही, तुम्हारी मर्जी से हो रही है उस दिन आकर तुम सब हाँ कहोगे, तभी यह शादी होगी, नहीं तो नहीं होगी उससे प्यार करने वाले हम चारों मिलकर, मेरी तरह प्यार करने वाले से उसकी शादी करवाएंगे मेटूम सबकारस तादे कुगा रागो राओ जी, वो तीनों नहीं आए, अब आप क्या करेंगे? उन तीनों के बारे में तुमने अपने बाबा को बताया क्या? बच्छमन से तुम ही तुमारे पापा की दुनिया हो, मुझसे हमेशा कहते थे तुम जब बड़ी हो जाओगी ते तुमारे धूम दाहम से शादी करवाएंगे फला फला ने अपनी बेटी को इतना दिया है हम कितना देंगे अपनी बेटी को ये पूछते थे? हमेशा यही बाते हैं आज तुमारे शादी हो रही है और देखो पता नहीं वो कहा है वो सही सलामत वापस आजाए बस यही चाहती हूँ गल्दी से अगर उन्हें को छोगिया तो मैं जिन्दगी बर तुमें अपनी शत्रू शत्रू की तरह ही देखूंगी लाइफ में तुम्हारी ममी तुमसे इस तरह से बाते करेंगी तुमने सोचा था? तुम्हारा ऐसा करना और अपने माबाप का दिल दुखाना यह सही है क्या? फ्रेंड होके मुझे समझ भी नहीं आया तुम्हारी मा तुम्हें नहीं समझ पाई तुम्हारे पागल पीता जी क्या समझेंगे कम से कम तुम खुद को तो समझ लू तुम खुद को समझ पा रही हो गया ऐसे क्यों देख रही हो आज शादी है ना सब खत्म हो गया तीनों से प्यार करके किसी और से शादी करने जाओगी तो यही होगा ना सच है मैंने तीनों से प्यार किया उनके साथ मिलकर घूमी ऐसी हूँ मैं एक लड़की को जो नहीं करना चाहिए वो सब मैंने किया मेरे चैसी लड़किया ही लड़कियों का नाम बदनाम करती है मैं सच में बहुत बुरी हूँ पर मैंने किसी के साथ कुछ गलत नहीं किया मैंने किसी भी लड़के को शॉपिंग के लिए गिफ्ट के लिए यूज नहीं किया मैं भी चाहती हूँ कि मैं एक ही लड़के के साथ अपनी पूरी लाइफ खुशी से बिताओ पर लाइफ की हर स्टेज पर इंसान की पसंद बदलती जाती है स्कूल टाइम में एक कॉलेज टाइम में एक और जॉब करते वक्ते ऐसे हर इंसान की लाइफ में दोना तीन लोग रहते हैं पर मेरी लाइफ में तीनों की तीनों एक ही साथ है मुझे पता है उन तीनों से प्यार करती हूं ऐसा कहकर मैंने उनके इमोशन के साथ खेला है यह शुरू करते वक्त मुझे पता नहीं था कि वो तीनों मुझसे प्यार करने लगेंगे वो तीनों मुझसे प्यार करने लगें इसलिए मैंने उनका कई बार टेस्ट भी लिया उन आपका खयाल रखेगा तो किसी का फामिली बाग्राउंड अच्छा है ये सब देखने के बाद ही उसमें से जो बैस्ट होगा उससे शादी करवाते हैं ना मैंने भी तो वही किया मेरी नजर में एक अच्छी बीवी वो नहीं है जो अपनी शादी के पहले का प्यार भुला कर जिससे शादी हो रही है उसे मन से अपना कर उसके साथ अपना संसार बसा ले शादी से पहले किसी से प्यार करना क्या गलत है पर मुझे लगता है मन में जो है मंडप में भी वही होना चाहिए मैं जिस रास्ते पर चली शायद वो रास्ता गलत होगा पर मेरा इंटेंशन बिलकुल गलत नहीं था अगर मुझे पता होता ये गलत है तो मैं करती ही नहीं और भगवान की बनाए हर इंसान से कोई ना कोई गलती होती ही है बचपन से आज तक मुझे इतना प्यार करने वाले मेरे बापा उनका सिर्फ सब के सामने नीचा ना हो जाए इसलिए मुझे यह सब करना पड़ रहा है क्योंकि मैं अपने मामी बापा को दूखी नहीं देखना चाहती है कर मोस qui Labs क्यों बोल री हूं पता है क्योंकि मेरी फ्रेंड को भी समझ नहीं आया मुझे बड़ा करने वाली मा को भी समझ नहीं मुझे प्यार करने बाले मेरे बापों को भी समझ नहीं आया तक कम से कभ मुझे कुछ तो समझना होगा ना था था हुआ है कुछ हाथ ने कर दो कर दो कर दो कर दो शादी के जोड़े में देखूंगा सोचा भी नहीं था लेकिन तुम बहुत खुबसूरा देख रही है पद्दू तुम्हारा मुझसे जबसे परचे हुआ है तब से हर बात जूट है पद्दू वैसे ही अगर तुम्हारा मुझसे प्यार भी जूट है तो मुझे अच्छा लग रहा है पद्दू तुम्हारे पिता के पसंद के लड़के से हम तुम्हारी शादी करवाने आए हैं लेकिन शादी के बाद तुम खुशी-खुशी जिन्दगी गुजार पाओगी इसपर हमें संदेव है और यही चिंद्दा हमें खाई जा रही है हम तीनों का एक ही डाउट हैंकर हम तीनों को मना कर के किसी ओर से शादी करने रहे हों क्यूं कि इसक इसा आप ऑप रहे हैं सिर्फ एक पेख ही रीजन बताओगे तो मुझे तु किम अगरना होता तु कियु रहा हैं तू तालाप में क्या कर रहा था किसको चूरत मैं यह कूद कर देख अगर कुछ ऐसा वैसा हो जाता थो पचाने के लिए मैं हूना अंकल वो मैं ही हूँ पिटा ही है भच्पन से इसे मैंने ऐसे पाला है वो मेरी तरह ही ख्याल रखेगा उससे करवाऊंगा इसकी शादी उसके पैदा होने के समय से ही समझ लो पिदा उसके साथ है इससे ज्यादा अपनी बेटी को और क्या दे सकता हूँ उससे एक बार मिलना है अंकल राजू मैंने कहा था न यही है ऐसे पूछ रहा हूँ इसलिए बुरा मत मनना वो हम तीनों से प्यार करने के बाद आपसे शादी कर रही है तो कल फ्यूचर में तुम इसमें गलत क्या है वो किस से शादी करेगी यह उसकी ही मर्जी होनी चाहिए और मैंने 25 साल पहले डिसाइड कर लिया था बस यह थोड़ा सा टाइम ले रही थी वैसे भी यह हर काम बहुत सोच समझकर ही करती है यह अद्भुध है तुम से प्यार का नाटक किया तो तुम पागल हो गए अगर यह सच में प्यार करती तो क्या होता तरह सोचो मैं आप तीनों से सच कहना चाहता हूँ आप तीनों पद्मावती से प्यार करते हैं यह जानकर मुझे बेहत खुशी हो रही है क्योंकि इसका मतलब हुआ कि पद्मावती में वाकि बहुत खास बात है और इसलिए मैं इस से शादी कर रहा हूँ आप तीनों पद्मावती से शादी कर रहा हूँ यह जानकर दूना है